Hello friends, इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, अब हम सीखेंगे लुकअप एंड रेफरेंस फंक्शन। यहाँ पे आप देख सकते हो लुकअप एंड रेफरेंस फंक्शन कितने हैं, इनमें से हम सीखेंगे। यहाँ पे मैंने लिस्टेड करके रखे हैं ये row, rows, column, columns and यहाँ पे लिखा है address है, formulatext, hyperlink choose, lookup V, lookup H, lookup match index, इन सभी को हम सीखेंगे एक एक करके। तो चलिए सबसे पहले हम सीखेंगे रो फंक्शन। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा रो फंक्शन क्या काम करता है। ये हमें किसी भी वैल्यू की रो को देता है। जैसे मैंने यहाँ पे इक्वल यूज किया और रो टैब प्रेस किया, अब ये मांग रहा है यहाँ पे रेफरेंस। तो रेफरेंस क्या है, मैं रेफरेंस दे देता हूँ किसी भी एक सेल का। जैसे मैं इसका दे देता हूँ, ये सेल का रेफरेंस मैंने दिया, ब्रैकेट क्लोज एंड इंटर। तो इसने मेरे को क्या रिजल्ट दिया, पाँच नंबर, यानी कि रो का जो नंबर है ना वो मेरे को दे दिया। जो रेफरेंस मैंने दिया था इस वाली सेल का, ये किस रो में है, तो ये है पाँच नंबर में। तो इसने पाँच नंबर दिया है, मतलब रो का नंबर देता है। अब यदि मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ इक्वल रो, टैब प्रेस किया और उसके बाद मैं इसमें रेफरेंस नहीं देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज किया और इंटर कर देता हूँ, तो अब मेरे को इसने क्या रिजल्ट दिया है, तो मैंने इसमें किसी भी तरह का रेफरेंस यूज नहीं किया। तो इसने क्या किया, जिस रो में मैं था, यानी जिस करंट रो में मैं था उसी का नंबर यहाँ पे दे दिया है। तो इसने इसी रो का नंबर मेरे को दे दिया है। क्लियर। तो यदि हम किसी का रेफरेंस देते हैं तो उसका नंबर दे देगा, यदि रेफरेंस नहीं देते हैं इस तरह से रखेंगे तो ये उसी रो का नंबर दे देगा जिसमें हम, हम formula टाइप कर रहे हैं उसी में। ठीक है, तो ये आपको समझ में आया। उसी तरह से column काम करता है। जैसे मैं इक्वल column टाइप करूँगा और यहाँ पे मैं कोई भी रेफरेंस ले लेता हूँ, जैसे मैंने ये ले लिया, ब्रैकेट क्लोज करूँगा और इंटर कर दूंगा, तो ये क्या बताएगा, जो मैंने सेलेक्ट किया है ना उस वैल्यू का column नंबर बताएगा कि वो वैल्यू किस column में है। तो ये देख सकते हो चार नंबर column में है, इंटर करूंगा तो यहाँ पे क्या आ रहा है, चार। अब यहाँ पे ये रोज फंक्शन भी इसी तरह से काम करेगा, तो मैं इनको कर देता हूँ डिलीट। यहाँ पे यूज करूंगा मैं rows equal R O W S, tab press किया, एरे, यहाँ पे आ रहा है एरे, तो एरे में जैसे मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ एरिया इस तरह। अब जो मैंने एरिया सेलेक्ट किया है इसमें जितनी भी रो हैं उनको काउंट करके देगा ये। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात रो इसमें आई हैं, इस सिलेक्शन में सात रो आई हैं, तो बस इस रेंज में जो सात रो हैं उनका नंबर दे देगा ये सात रो। ये देख सकते हो सात रो, जो एरिया हमने सेलेक्ट किया है उसमें कितनी रो है उनका नंबर ये दे देता है। उसी तरह से columns फंक्शन भी यूज होता है। मैं इसको यूज करूंगा columns एंड एरे, तो एरे में मैं इस तरह सेलेक्ट करूंगा, ब्रैकेट को क्लोज करूंगा और एंटर। तो इसने क्या दिया है, चार column है, इस एरे में चार column आ रहे हैं, तो एक दो तीन चार, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये रो और column की संख्या को प्रेजेंट करते हैं। क्लियर समझ में आया होगा। अब आता है दोस्तों address. Address में क्या होता है, अगर हमें किसी सेल का address लेके आना हो, जैसे ये कुछ मेरे पास सिटीज़ के नेम लिखे हुए हैं, अब मैं चाहता हूँ कि इन सिटीज़ के जो सेल address है ना वो यहाँ पे आ जाए, ताकि मुझे ये पता चले कि इस रेंज पे इस सेल में कौन सा डेटा है। तो यहाँ पे मैं यूज करूँगा address formula. चलिए मैं यहाँ पे इक्वल यूज करूँगा और address टाइप करता हूँ। Address टैब प्रेस किया, सबसे फर्स्ट आर्ग्यूमेंट इसका क्या है, रो नंबर। रो नंबर इसको देना है और column नंबर देना है। तो मैं पहले रो नंबर देता हूँ। रो का नंबर मैं देना चाहता हूँ दिल्ली का, तो एक नंबर की रो है ये, एक नंबर में टाइप करूँगा, कॉमा लगाया, उसके बाद column नंबर। Column नंबर है यहाँ पे चार पाँच छः सात नंबर का column है, तो मैं सात नंबर दे देता हूँ, कॉमा लगाया। अब अगला रेफरेंस इसका क्या है, absolute row relative column, relative row absolute column. तो मैं यहाँ पे रखूंगा इसको एकदम रिलेटिव, रिलेटिव में रखूँ ना इसको मैं, ठीक है। डबल क्लिक किया, यही चार नंबर यहाँ पे आ चुका है, कॉमा लगाया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट वो है, यानी कि यहाँ पे दिया गया है R one C one style और नीचे है ए वन स्टाइल। तो अभी हम जो Excel में यूज कर रहे हैं ना, अभी जो हमारा Excel की जो स्टाइल है वो है ए वन स्टाइल, और ये R one C one style क्या होती है इसको भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक नंबर ले लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा R one C one style क्या होती है। तो मैंने ये टैब प्रेस किया, एक नंबर आ गया। बस यहाँ पे मैं ब्रैकेट को क्लोज कर देता हूँ और एंटर करूँगा। तो यहाँ पे इसने क्या दे दिया कि एक नंबर रो और सात नंबर का जो column है उसका जो रेंज है, मतलब उसका address है वो जी वन है, यानी कि ये है जी वन। हमें इसी का तो सेल address निकालना था। अब यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं दोस्तों एम परसेंट का सिंबल लगा करके और दिल्ली टाइप कर सकते हैं ताकि इसमें दिल्ली भी लिखा हुआ आ जाए। ये तो था इस तरह से। अब हम सभी का निकालना चाहते हैं तो ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो ये यहाँ पे रिजल्ट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हमने इसमें सेल रेफरेंस थोड़ी दिया था। चलिए हम इसका भी सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसको कर देता हूँ डिलीट और यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और इसमें ये जो मैंने रो नंबर दिया है ना, इसकी जगह पे मैं यूज करूँगा row formula, R O W tab press किया। अब ये क्या करेगा, ये रो का नंबर देगा, तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा इस रो में इसको, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज करूंगा। अब मैं अगर एंटर प्रेस करता हूं तो इसने रिजल्ट दे दिया। सबका देता है क्या, देखते हैं।
ये देख सकते हो सबका रिजल्ट एकदम प्रॉपर दे दिया। मुंबई है वो जी टू सेल में है, कानपुर है जी थ्री सेल में है, जयपुर जी फोर सेल में है। तो यहाँ पर ये क्या कर रहा है formula, हमें address दे रहा है, ठीक है। चलिए ये भी ठीक है। यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि इसके आगे दिल्ली लिखा हुआ आ जाए, इसके आगे मुंबई, इसके आगे कानपुर एंड जयपुर, इस तरह से लिखा हुआ आ जाए तो बेटर रहेगा। तो मैं लास्ट में एम परसेंट का सिंबल यूज करके इन्वर्टेड कॉमा में स्पेस दूंगा एंड यहाँ पर हाइफन यूज किया है मैंने, उसके बाद स्पेस एंड यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है, इस तरह से यूज किया। अब यहाँ पे मैं फिर से एम परसेंट लगाऊंगा और यहाँ पे मैं ये जो सेल रेंज है ना इसको सेलेक्ट करूंगा। ये मैंने रेफरेंस दे दिया और इंटर कर दिया। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से ये लिख के आएगा, ठीक है। ये देख सकते हो सभी का नेम भी साथ में आया है। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जी वन सेल में दिल्ली है, जी टू में मुंबई है, जी थ्री में कानपुर है और जी फोर में जयपुर है, ठीक है। इस प्रकार से भी हम ये रिजल्ट ले सकते हैं। तो अब मेरे पास एक कंडीशन और है। कंडीशन ये है कि मैं चाहता हूँ कि सिर्फ रो का नंबर आए, column का नंबर ना आए, यानी कि जी column और वन रो। तो मैं जी को हटाना चाहता हूँ इसमें से, तो मैं कैसे हटाऊंगा, चलिए इसको भी मैं करता हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले यहाँ पे यूज करूंगा मैं सब्सटीट्यूट formula. मैंने आपको पहले बताया था सब्सटीट्यूट कैसे काम करता है। यह है सब्सटीट्यूट, इसमें हम किसी भी टेक्स्ट को हटा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सब्सटीट्यूट इस तरह यूज किया और यहाँ पे फर्स्ट आर्ग्यूमेंट आ रहा है टेक्स्ट। टेक्स्ट क्या है, अब टेक्स्ट मेरा ये है, देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक ये मेरा टेक्स्ट है। अब अगला आर्ग्यूमेंट है इसमें ओल्ड टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, तो यहाँ पे मैं कर्सर को रखूंगा और कॉमा लगा दिया। उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा में मैं जी टाइप करूंगा, कैपिटल में जी टाइप किया, कॉमा लगाया। अब यहाँ पे आ रहा है न्यू टेक्स्ट, यानी कि इसकी जगह जी की जगह आप क्या चाहते हो, मैं कुछ नहीं नल रखूंगा इसको एंड ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो इसने मेरे को क्या दे दिया यहाँ पे, एक नंबर में दिल्ली है। सबका देखना है तो देख सकते हो, जी यहाँ से गायब हो गया। तो ये address formula कैसे यूज करना है, कहाँ पे यूज करना है, ये आप खुद देख लीजिए, मैंने आपको तरीका बता दिया है। इस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों आर वन और सी वन स्टाइल और ए वन स्टाइल के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभी जो हम स्टाइल यूज कर रहे हैं Excel में वो है ए वन स्टाइल। कैसे पता चल रहा है, जैसे मैं फर्स्ट सेल में अगर यहाँ पे कर्सर को रखूँगा तो यहाँ पे मेरा कर्सर का जो address है, जो लोकेशन है वो ए वन है। अब ये आर वन और सी वन क्या होता है, तो चलिए हम चलते हैं फाइल में और ऑप्शन बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमको आना है formulas में, यहाँ पे दिया गया है working with formulas R one C one reference style. यदि मैं यहाँ से इसको चेक इन करके ओके पे क्लिक करता हूँ, तो अभी आप देख सकते हो हमारे जो column थे वो ए बी सी डी थे अभी तो ए बी सी डी करके, लेकिन ये अब न्यूमेरिकल में आ चुके हैं एक दो तीन चार करके। इसी को बोलते हैं दोस्तों हम आर वन और सी वन। अब ये आर वन सी वन का मतलब क्या है, देखिए पहले मैंने फर्स्ट सेल में मेरा कर्सर रखा था तो यहाँ पे ए वन उसका नाम आया था, लेकिन अब मैं यहाँ पे कर्सर को रखूँगा तो आप खुद देख लीजिए यहाँ पे आर वन और सी वन आपको दिखाई दे रहा होगा, देख सकते हो आर वन सी वन, ठीक है। अब ये आर वन क्या होता है और सी वन क्या होता है, देखिए आर का मतलब है रो और सी का मतलब है column. तो आर वन यानी रो वन, ये रो वन है, और सी वन यानी column वन, ये column वन है। उसी तरह से मैं कहीं पर भी अगर कर्सर को रखूंगा तो उसका जो सेल रेफरेंस है, सेल का address है, वो यहाँ पे ये बताएगा, यानी कि आर रो पांचवी रो में है और पांचवी column में है, इस तरह से ये दिखा रहा है। तो हमने Excel में कौन सी स्टाइल यूज की है, R one style, R one C one style use किया या फिर ए वन स्टाइल यूज किए, तो हम address फॉर्मूले में इसका यूज इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हो, हम यहाँ से इसका यूज इजीली कर सकते हैं। मैं इसको एक बार दिखा देता हूँ आपको। आर वन और सी वन स्टाइल और A one style, R one C one के लिए जीरो यूज करेंगे और ए वन स्टाइल के लिए एक यूज करेंगे। तो मैं एक पे क्लिक करता हूँ और एंटर करूँगा तो ये इस तरह से आर वन सी वन और ए वन स्टाइल होती है। आपको समझ में आ गया होगा। अब मेरे को इसको फिर से ए वन स्टाइल में करना है तो मैं जाऊंगा फिर से फाइल में एंड यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, formulas में जाकर के इसको अनचेक करके ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये फिर से ए बी सी डी करके जो columns के हेडिंग है, columns की हेडिंग वो ए बी सी डी करके आ चुकी है और ये हो गई हमारी अब ए वन स्टाइल। क्लियर। चलिए अब हम चलते हैं आगे formulatext. अब formulatext का काम क्या है, formulatext हमें जो formula होता है उसका टेक्स्ट देता है। जैसे यहाँ पे जो ये टेक्स्ट है ना, ये फॉर्मूले का क्या क्या इसमें हमने काम किया है वो पूरा टेक्स्ट के रूप में हमें दे देगा यहाँ पे। चलिए कैसे यूज होता है, इक्वल formulatext, ठीक है, ये मैंने टाइप किया, सिंपल रेफरेंस देना है, ये मैंने रेफरेंस दिया, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो इसमें जो भी formula है मेरे पास वो यहाँ पर इस तरह से दे देगा ये, ठीक है। अब ये टेक्स्ट अगर आपको देखना है तो formula टैब में आपको यहाँ पे जाना है, इवोल्यूट formula, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे इवोल्यूट फॉर्मूले पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर देख सकते हो आप जो टेक्स्ट है वो दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्लोज कर रहा हूँ इसको, तो ऐसे हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। अब आता है दोस्तों हाइपरलिंक। तो हाइपरलिंक में हम किसी भी एक डॉक्यूमेंट या फिर कोई ऐसी फाइल है, कोई फोल्डर है, कोई इमेज है, कोई पीडीएफ फाइल है, Excel Word, इस तरह की कोई फाइल है तो उसका हम एक लिंक बना सकते हैं यहाँ हाइपरलिंक फॉर्मूले से। देखिए हाइपरलिंक इंसर्ट टैब में यहाँ पे दिया जाता है, यहाँ से भी हम बना सकते हैं।
और ये हाइपरलिंक formula भी दिया गया है, इसके, इसकी हेल्प से भी हम एक लिंक बना सकते हैं। चलिए हम कैसे बनाएंगे, तो मैं क्या करूँगा, पहले मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है यहाँ पे, तो मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करके पहले प्रॉपर्टी पे जाऊँगा और यहाँ पर मैं सिक्योरिटी में आकर के जो इसका address है ना ये, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा। इस तरह सेलेक्ट कर लेना माउस से, माउस से या फिर कीबोर्ड से, कैसे भी सेलेक्ट किया, कंट्रोल सी कॉपी हो गया और इसको मैं यहाँ से क्लोज कैंसिल कर सकता हूँ कैसे भी, मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ। ठीक है, Excel में आया। अब, अब यूज करूँगा दोस्तों मैं यहाँ पे हाइपरलिंक, इक्वल हाइपरलिंक। ठीक है, सबसे फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है लिंक लोकेशन। तो जो हमने लिंक अभी कॉपी की थी ना, उसको हमें यहाँ पे पेस्ट करना है, तो हम उसे डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर पेस्ट करेंगे। तो मैं इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट करूंगा और यहाँ पे कंट्रोल we, उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा बंद, कॉमा लगाया। अब यहाँ पे नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट इसका क्या है, फ्रेंडली नेम। आप कोई फ्रेंडली नेम दे सकते हो। डबल इन्वर्टेड कॉमा में टाइप कर देता हूँ पीडीएफ फाइल। मैंने यहाँ पे लिख दिया पीडीएफ फाइल ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पे मैं इंटर करूंगा तो ये पीडीएफ फाइल लिख के आएगा और ये एक लिंक बन जाएगा। इंटर करूंगा मैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने फ्रेंडली नेम दिया था वो यहाँ पे आ चुका है। अब इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ये मैंने क्लिक किया तो जो मैंने डॉक्यूमेंट लिंक किया था ना वो इस तरह से ओपन हो जाता है। ये मेरी एक पीडीएफ फाइल थी। तो ये आपको समझ में आया होगा कैसे हम लिंक बना सकते हैं। इसको मैं यहाँ से क्लोज कर रहा हूँ। ठीक है, ये हमारी लिंक बन चुकी है। ऐसे आप लिंक बना सकते हो, आपका कोई इंपॉर्टेंट डेटा है उसके बारे में लिंक बना सकते हो। क्लियर। अब आता है दोस्तों choose fumction. ये choose fumction बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि हम आगे चल के भी इसको सीखेंगे। तो choose fumction का काम क्या है, ये हमें किसी भी एक वैल्यू का नंबर देता है। कोई ऐसी रेंज है, कोई ऐसी वैल्यू है, कोई टेक्स्ट है, कोई सेल है, उसका नंबर देता है। जैसे कि मैं दिल्ली का एक नंबर चाहता हूँ, मुंबई का दो, कानपुर का तीन, इस तरह से चाहता हूँ। तो यहाँ पे नंबर ये मेरे को दे देगा। यहाँ पे मैं एक टाइप करूंगा तो दिल्ली आ जाएगा, दो टाइप करूंगा तो मुंबई आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं choose formula यूज करने वाला हूँ, equal C H double O S E choose and यहाँ पर आ रहा है इंडेक्स नंबर। इंडेक्स नंबर क्या है, इंडेक्स नंबर मेरा ये सेल है। अब इंडेक्स नंबर के बाद मैं कॉमा लगा देता हूँ। अब इसमें क्या आ रहा है, अगला argument value one, value two, value three, four, five, six, इस तरह से ये हम एक से ज़्यादा वैल्यूज यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैं इसे सेलेक्ट करूंगा एंड कॉमा लगा देता हूँ। उसके बाद इसको सेलेक्ट करूंगा, कॉमा, और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ। उसके बाद मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, comma, select comma select comma select comma select. उसके बाद मैं ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ। अब इसके बाद मैंने ये सेलेक्ट किया सारे और यहाँ पर मैं इस तरह सेलेक्ट करूँगा सबको। ठीक है, सारी सेल रेंज सेलेक्ट की मैंने और एफ फोर प्रेस कर दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये सारी सेल यहाँ पे फिक्स हो चुकी हैं। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा समझना है ये काम कैसे करता है। choose fumction नाम से ही पता चल रहा है ये चूज करता है, जैसा हम इसको देते हैं वैल्यू उस तरह से ये चूज कर लेता है और ये नंबरिंग देता है। अब देखिए मैंने इसको क्या दिया था, ये है मेरा इंडेक्स नंबर सी टू। उसके बाद वैल्यू वन यानी कि जी वन, ये जो जी वन है ना, दिल्ली वाली जो सेल है, ये मेरी एक नंबर हो जाएगी। इसका नंबर एक आएगा, इसका दो आएगा, इसका तीन, चार, पाँच, छः, सात, इस तरह से आएगा। मतलब सबसे पहले मैंने इसको सेलेक्ट किया था तो ये एक नंबर हो गया, ये दो नंबर हो जाएगा, ये तीन नंबर हो जाएगा, इस तरह से ये काम करेगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इंटर प्रेस कर देता हूँ। इंटर प्रेस किया तो यहाँ पे वैल्यू एरर दिखा रहा है क्योंकि हमारी इस सेल में कुछ है ही नहीं है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ एक टाइप, तो यहाँ पे आ रहा है दोस्तों दिल्ली। अगर मैं इस फॉर्मूले को इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे डालता हूँ दो, यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार, यहाँ पे पाँच, छः और सात, ठीक है। तो समझ में आया आपको? मतलब मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने सबका नंबर फिक्स कर दिया कि भैया अलवर का सात नंबर है, सीकर का छः नंबर है, कानपुर का तीन नंबर है, दिल्ली का एक नंबर है। तो इस तरह से ये choose fumction नंबर को चूज कर लेता है, मुझे इस वैल्यू का नंबर ये देना है। मैंने दिल्ली का एक दिया तो एक आ गया, एक टाइप करूंगा तो एक या दिल्ली आएगी। अगर यहाँ पे आठ नौ टाइप करता हूँ मैं तो वैल्यू एरर दिखाएगा क्योंकि सात से आगे हमारा डेटा है ही नहीं, तो हमने यहाँ पे नौ नंबर नहीं आता हम, तो यहाँ पे मैं एक टाइप करूंगा, ये होगा। क्लियर? तो ये जो choose fumction है इसको हम आगे वी लुकअप के साथ भी यूज करेंगे, तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब ये जो मैंने यहाँ पे नंबर डिफाइन किए है ना, अब यही काम मैं इफ फॉर्मूले से भी कर सकता था, इफ जो कि हम पहले सीख चुके हैं। If formula करता क्या है, देखिए मैंने यहाँ पे if formula लगा के रखा है। यदि यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ तीन, तो तीन पे क्या आया कानपुर। यदि यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ दो, तो यहाँ पे मुंबई बता रहा है। एक टाइप करूँगा तो दिल्ली। यहाँ पे मैंने if formula लगाया, यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पर भी देख सकते हो ये पूरा फंक्शन किस तरह से मैंने यूज किया है, ये देख पा रहे होंगे आप। देख लीजिए मैंने कैसा if use किया है, मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि if formula कैसे यूज होता है। आप इसको देख लीजिए, समझ लीजिए किस तरह से मैंने ये लगाया है। तो चलिए मैं इंटर प्रेस करता हूँ। अब हम सीखेंगे दोस्तों lookup, V lookup, H lookup, match index वगैरह, ठीक है।